हेलो दोस्तों, laptopmaster में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए laptop के साथ। नहीं, आज हम laptop लेके नहीं आए हैं। जी हाँ, काफ़ी व्यूअर्स की डिमांड थी कि प्रिंटर्स के बारे में वो जानना चाहते थे और मैंने मार्केट में भी देखा है काफ़ी कंफ्यूजन रहती है printer को लेके कि खास तौर से होम सेगमेंट के अंदर कि आप कौन सा printer लें। तो आज हम इसी सेगमेंट के बारे में बात करेंगे, इसी printer के बारे में डिस्कस करेंगे और मैं ये कह सकता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगी कि आप laptop के साथ अगर कोई printer ले रहे हैं तो कौन सा लें, या आप सिर्फ printer ही ले रहे हैं तो वो कौन सा परचेज करें। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे सिर्फ printer के बारे में। और हाँ, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, इसीलिए हम इसको कम से कम कोशिश करेंगे दो पार्ट में बनाने की। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं printer की बात। और जो दोस्त हमारे साथ नए जुड़े हैं, जिन्होंने हमारा laptopmaster चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम नए नए laptops की वीडियोस बनाते रहते हैं और बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं printer की बात। देखिए, मार्केट में अगर आप बात करें तो तीन printer आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहला printer है dotmatrix, दूसरा है inkjet, तीसरा है laserjet. देखिए, आप यही सोच रहे होंगे, आपने दो printer के बारे में तो बहुत सुना होगा, inkjet और laserjet. dotmatrix के बारे में आपने नहीं सुना होगा। dotmatrix पहले काफी फेमस printer हुआ करता था। आप कभी अगर पहले गए हो, बैंक में गए हो, गवर्नमेंट बैंक में आज भी आपको देखने को मिल जाएगा। जब आप बैंक की स्टेटमेंट निकलवाने जाते थे तो वो जिस printer से आपको स्टेटमेंट निकाल के देते थे वो टुक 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 करके आपको दिखाई देता था। वो एक हेड चलता रहता था, डॉट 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 करके उस पर प्रिंट आउट आता रहता था। वो उस पर printer के आप प्रिंट आउट पे भी देखेंगे वो डॉट्स फायर होते थे, उससे वो प्रिंट होता था और एक रिबन लगा हुआ होता था, जो आज की डेट में मार्केट से आउट हो चुका है। बहुत कम आपको मार्केट में dotmatrix printer देखने को मिलेगा। ये printer घरों में बिल्कुल नहीं चलता था, सिर्फ और सिर्फ बैंक्स में ज़्यादातर यूज होता था। और कई जगह जैसे जहां पे सिर्फ हमें dotmatrix के अकॉर्डिंग निकालने हो तो वहां पे ये printer यूज होता था। लेकिन आज की डेट में बैंक्स के अंदर भी आपने देखा होगा laserjet printer अब यूज होने लगे हैं। laserjet printer की डिस्कशन हम बाद में करेंगे, तो इसलिए हम dotmatrix printer के बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि वो घरों के अंदर यूज नहीं होता है, मिलता है लेकिन वो बिल्कुल भी यूज नहीं होता है। बात करेंगे दो printer की जो हमारे यहाँ रह गए हैं, एक है inkjet printer और दूसरा है laserjet printer. देखिए, लोगों के मन में यह रहता है laserjet printer black and white होता है और inkjet printer कलर्ड होता है। तो मैं आपको बता दूं, laserjet printer भी कलर्ड होता है लेकिन वो होम सेगमेंट में यूज नहीं होता है। हम उसको कहेंगे कलर laserjet printer. घर में रखने का मतलब है हाथी का बच्चा पालना। उसकी साइज भी बहुत बड़ा होता है, प्रिंटिंग कॉस्ट भी बहुत महंगी होती है। इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। पहले आज हम डिस्कस करेंगे inkjet printer के बारे में। inkjetprinter क्या होता है? देखिए, inkjetprinters का जो प्रिंट आउट निकलता है वो इंक के थ्रू निकलता है। उसमें भी मार्केट के अंदर आपको दो कैटेगरी आज देखने को मिल जाएगी। एक होता है inkjetprinter, जिसको हम डेस्कजेट printer भी कहते हैं। दूसरा होता है inktankprinter. जी हाँ, अगर आप पहले के टाइम में देखेंगे, आज से कुछ पांच या छह साल पहले जाएंगे तो सिर्फ आपको inkjetprinter दिखाई देते थे। छोटा printer आता था जिसमें कार्ट्रिजेस लगती थी, जिसकी प्रिंटिंग कॉस्ट बहुत ज्यादा होती थी। देखिए, आपको मार्केट के अंदर hp के मिल जाएंगे inkjetprinter, epson के नहीं मिलेंगे, canon के मिल जाएंगे। canon और hp के मिलते हैं, लेकिन अगर मैं आपको प्रेफर करूंगा तो hp का printer ही प्रेफर करूंगा, क्योंकि मार्केट के अंदर सबसे ज्यादा अगर हम printer की बात करेंगे तो hp के ही सेल होते हैं। और अगर आप canon का printer ले भी लेते हैं तो आपको उसकी कार्ट्रिजेस के लिए या कभी कोई प्रॉब्लम आएगी तो उसके स्पेयर पार्ट्स के लिए थोड़ा सा घूमना पड़ जाएगा, जबकि hp के प्रिंटर्स की कार्ट्रिजेस आपको इजीली मार्केट में कहीं भी मिल जाती है। तो बात करते हैं inkjetprinter के बारे में। देखिए, inkjetprinter खरीदना बहुत ही सस्ता होता है। ये दो हज़ार रुपए से printer स्टार्ट हो जाता है, जब बल्कि आप अब तो दो हज़ार पाँच सौ से स्टार्ट होने लगे हैं, और आपको ऑनलाइन वो दो हज़ार का भी मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, कई बार जो ऑनलाइन आपके पास printer आता है उसके अंदर कार्ट्रिजेस इंक्लूड नहीं होती है, तो इसमें हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी आप printer ऑर्डर करें तो उसका ये जरूर ध्यान रखिएगा उसमें कार्ट्रिज इनबिल्ट हो, क्योंकि बॉक्स के अंदर hp या canon भी अगर आप लेना चाहें तो सब में कार्ट्रिज इनबिल्ट आती है। आगे बढ़ते हैं, ढाई हजार रुपए का printer स्टार्ट हो जाता है। अब आप सोच रहे होंगे ढाई हजार रुपए का printer, देखिए ये कंपनीज की पॉलिसी होती है कि आपको अपनी कॉस्टिंग से भी नीचे printer को वो सेल कर देंगे, लेकिन उसके बाद जब आप प्रिंट आउट्स निकालेंगे तो उसकी कार्ट्रिजेस में कंपनी की कमाई होती है और आपका खर्चा सारा कार्ट्रिजेस पे ही जाता है। जी हाँ, यहाँ पे एक बहुत बड़ा पेच होता है, क्योंकि नॉर्मली लोग ये सोचते हैं कि हम हमें क्या है कि सिर्फ दो चार प्रिंट आउट निकालने हैं एक महीने में, पांच या छह, बच्चे का प्रोजेक्ट निकलेगा, बहुत ज्यादा प्रिंट आउट वो नहीं निकालता, तो हम क्यों ना दो ढाई तीन हजार रुपए वाला printer ले लें। देखिए, एक बड़ी कहावत है कि महंगा रोए एक बार और सस्ता रोए बार बार, तो यही printer के अंदर भी इंप्लीमेंट होती है कि अगर आप तीन चार हजार रुपए वाला printer ले लेते हैं, उसके साथ जब उसके पास जब भी आप सेल्समैन के पास जाएंगे वो पूछोगे ये कितने प्रिंट आउट निकाल देगा, वो कहेगा डेढ़ सौ ब्लैक के और सौ कलर के या तीन सौ ब्लैक के और दो सौ कलर के। देखिए, वो कभी भी आप इसमें कंफ्यूजन नहीं होइएगा। वो अगर तीन सौ कह रहा है तो उसकी एक परसेंटेज फिक्स होती है कि पेपर की कवरेज चार या पांच या छह परसेंट के अकॉर्डिंग ही कंपनी डिसाइड करती है। उस पर लिखा हुआ होता है कि वो एस्टिमेटेड है। अगर आपने एक फोटो पूरी निकाल ली तो पता चला सिर्फ दस फोटोज निकालने में ही आपकी कार्ट्रिज पूरी खर्च हो गई।
तो इसीलिए उसका जो पर पेज की कॉस्टिंग भी आती है वो पांच रुपए, छह रुपए, दस रुपए, डिपेंड करेगा आप उस पर कैसे निकाल रहे हैं। तो आपने printer तो ले लिया, अब आप पता चला कि आपने दस फोटोज निकाली आपके बच्चे ने और वो printer की कार्ट्रिज खत्म। फिर आप मार्केट में बारह सौ से पंद्रह सौ की दोबारा कार्ट्रिज लेने जा रहे हैं और आप बच्चे की पिटाई कर रहे हैं कि तूने बड़ा खर्चा कर दिया, खर्चे पे खर्चा करे जा रहा है। लेकिन आप ये कहेंगे हमारे हम वो नहीं निकालेंगे, हम ध्यान रखेंगे बच्चा फोटोज ना निकाले, और हम कभी कभी निकालेंगे, एक महीने में, दो महीने में हमें निकालना होगा जब निकालना होगा। लेकिन ये भी याद रखिएगा, inktank printer बेस होता है इंक के ऊपर। अगर आप उसको रेगुलर यूज नहीं करेंगे तो उसकी जो कार्ट्रिजेस होती है उसके हेड में इंक ड्राई हो जाती है, सूख जाती है। तो सपोज करो आज आपने एक प्रिंट आउट निकाल लिया, उसके बाद उसको आपने एक महीने तक यूज नहीं किया, डेढ़ महीने तक यूज नहीं किया, तो क्या होगा, कार्ट्रिज सूख जाएगी, जिसे हम ड्राई होना कहते हैं।
ठीक है, समझ गया। अच्छा।
इंक जो उसके नोजल्स के अंदर ड्राई हो जाएगी, तो जब भी आप कमांड देंगे तो पेज आपका पेपर जो है वो ब्लैंक आ जाएगा, उस पर कुछ भी प्रिंट नहीं होगा। तो यहां पे हमेशा याद रखिएगा, आप ये मत सोचिए कि मैंने एक बार printer ले लिया चार हजार रुपए का और मेरे को डेढ़ सौ प्रिंट आउट कह रहा है सेल्समैन, डेढ़ सौ प्रिंट आउट निकल आएंगे। लेकिन वो आप अगर सोचे मैं एक साल तक यूज करूंगा, ऐसा नहीं होगा, वो ड्राई हो जाएगी। इसीलिए ये printer मार्केट में सबसे कम पॉपुलर होते हैं आज की डेट में। पहले यही printer आते थे सिर्फ। अच्छा, inktankprinter लाने की कंपनी को जरूरत क्यों पड़ी, मैं ये भी आपके साथ शेयर करता हूं। देखिए, जो पहले प्रिंटर्स आते थे उसकी कॉस्टिंग बहुत ज्यादा पड़ जाती थी कार्टेज की, पंद्रह सौ रुपए की, दो हजार रुपए की कार्टेज, एक पेज आपको कॉस्ट कर रहा है पांच रुपए, दस रुपए, बारह रुपए। तो क्या हुआ, ये इंडिया है तो इंडिया में ना कि लोगों ने जुगाड़ ले आए, जुगाड़ एक लेके आए, इसलिए ये सिस्टम उसको हम कहते थे। एक चार अलग अलग प्लास्टिक की बोटल्स बनी हुई होती थी, पाइप्स के थ्रू वो कनेक्ट कर दिया जाता था कार्ट्रिजेस के साथ और वो कार्ट्रिज में लगा दिया जाता था। क्योंकि पहले कार्ट्रिज क्या होता था, इजीली रिफिलेबल होती थी, इजीली वो रिफिल हो जाती थी, दो बार, तीन बार, चार बार लोग उसको रिफिल करा लेते थे। लेकिन अगर आज की हम डेट की बात करें तो कार्ट्रिज रिफिल नहीं होती है। कंपनीज उसमें काफी सिस्टम ले आई हैं, चिप सिस्टम ले आई हैं, फर्मवेयर्स आ गए हैं, जो एक बार कार्ट्रिज अगर खाली हो जाएगी आप दोबारा रिफिल भी करके लगा देंगे तो भी आपका printer नहीं चलेगा, प्रॉब्लम आएगी उसके अंदर। तो जब पहले लोगों ने उसके अंदर जुगाड़ लगाना शुरू कर दिया, देखो इंडिया है तो जुगाड़ तो चलेगा ही चलेगा, जब इतना महंगा पेपर निकलेगा तो उसमें जुगाड़ आपका आएगा ही आएगा। तो कंपनी ने सोचा कि हम सस्ता printer तो बेच ही रहे हैं, हम अपनी कॉस्टिंग से भी नीचे बेच रहे हैं, और लोगों ने जुगाड़ लगाना शुरू कर दिया, हमारी कार्ट्रिज बिकनी बंद हो गई है, तो क्या फायदा, फिर हम ही क्यों ना लेके आए। इसीलिए मार्केट के अंदर एक ब्रदर कंपनी है जो printer बनाती है वो, और एक epson, ये लोगों ने सबसे पहले इनिशिएट लिया और inktankprinter मार्केट में लेके आए। एक inkjet में मैं आपको और प्रॉब्लम बता देता हूं कि inkjet कभी भी आज की डेट में अगर आप लेंगे, आप उसे रिफिल कराएंगे तो आपकी printer की वारंटी खत्म हो जाती है।
तो वापस आते हैं हम inktank printer के ऊपर। जब ब्रदर और आ, हम ये कहें epson मार्केट में ले आए थे canon में, तो hp ने भी अपने inktank printer market में लॉन्च करे तीन सौ दस, तीन सौ पंद्रह। आज की रेट में बहुत सारे inktank printer आपको, चाहे वो hp हो, चाहे epson हो या canon हो या ब्रदर हो, मार्केट में देखने को मिल जाएंगे। अगर आप मेरे से बात करेंगे मेरी रिकमेंडेशन की, तो मैं आपको hp printer ही लेने के लिए प्रेफर करूंगा। उसका भी एक रीजन है। देखिए epson के अंदर क्या होता है, मैं आपको इसमें भी बता देता हूं, इंक इसमें भी सूखती है, इसमें भी ड्राई होती है। अगर आप printer ले लेंगे और आपने एक दो महीने तीन महीने यूज नहीं किया, तो देखिए सिस्टम तो वही
अरे एलविश भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या?
inkjet वाला है ना, इसमें भी इंक है, लेकिन इसकी इसमें आपकी जो प्रिंटिंग कॉस्ट है वो कम है, लेकिन इसके अंदर भी हेड होते हैं, वो भी ड्राई हो जाते हैं, नोजल्स उसके ब्लॉक हो जाते हैं। तो इसलिए आपको हर पंद्रह बीस दिन में एक या दो प्रिंट आउट हमेशा लेने पड़ते हैं कि अगर आप कहें तो ये printer आपका लॉन्ग रन में साथ दे। तो अगर सपोज करो आपका इसके अंदर inktank के अंदर आपका प्रिंट हेड ही एक चीज होती है जो खराब होने के लिए होती है। अगर आप epson की बात करें तो epson का प्रिंट हेड मार्केट में चार से पांच हजार रुपए के बीच में आता है और उसको आप खुद रिप्लेस नहीं कर सकते। उसके लिए आपको इंजीनियर की जरूरत पड़ेगी या सर्विस सेंटर पर जाना पड़ेगा, और हेड भी बहुत कम मार्केट में अवेलेबल होता है। अगर हम टैंक की में बात करेंगे canon की, तो canon का हेड आपको मिल जाएगा ढाई से तीन हजार रुपए के बीच में, दोनों हेड आ जाते हैं, लेकिन उसकी एबिलिटी आपको मार्केट में बड़ी कम होती है। अच्छा, मेरे को hp क्यों पसंद आता है? hp मैं आपको इसलिए रिकमेंड करता हूं क्योंकि hp के अगर आप inktank printer लेंगे तो उसका हेड दो से ढाई हजार रुपए के बीच में आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा। आप किसी भी एरिया में है, देखिए hp के अपने hp world showroom होते हैं, वहां पे हेड अवेलेबल होते हैं और स्टेशनरी की शॉप्स पे भी काफी जगह। तो अगर आप किसी भी एरिया में हैं, अगर आपका हेड खराब होता है तो आप इजीली किसी भी hp वर्ल्ड पे जाके हेड को ले सकते हैं और आप खुद ही उसको रिप्लेस कर सकते हैं। सिस्टम वही है inktank वाला, inkjet वाला। तो देखिए अब बात करते हैं कॉस्टिंग की। जहां inkjet printers के अंदर हमारा पेज पांच रुपए से दस रुपए की कॉस्टिंग करता है, वहीं पे अगर inktank की बात करेंगे तो पर पेज कॉस्ट दस पैसे से तीस पैसे, चालीस पैसे, पचास पैसे, इससे ऊपर नहीं आती है। ये आपका एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है जो वो हमेशा के लिए आपके साथ रहेगा। अगर आप उसको एक प्रॉपर वे में यूज करेंगे ना printer को, तो वो कई साल आपके आराम से बिना किसी खर्चे के चलता रहेगा। जबकि inkjetprinter आपके हर महीने पैसे खर्च करवाता रहेगा। वो inkjet अगर आप printer लेते हैं तो आपके एक इंस्टॉलमेंट बन जाती है, हर महीने आपको हजार डेढ़ हजार रुपए खर्च करना ही है उसकी कार्टेज पे। जबकि जो inktank printer आते हैं वो हमेशा आपके लाइफ लॉन्ग बने रहते हैं। बहुत, मैं ये तो नहीं कहूँगा दस बारह साल की, लेकिन बहुत लाइफ में काफी चलते हैं और आपके प्रिंट आउट काफी निकाल देंगे। वही अगर आप बात करेंगे कॉस्टिंग की तो inkjetprinter ढाई हजार रुपए से शुरू हो जाते हैं, लेकिन inktank printer आपके दस हजार रुपए से शुरू होते हैं। अगर मैं बात करूंगा दस से बारह तेरह हजार तक के आपके इसमें नॉन वाईफाई printer आ जाते हैं और बारह तेरह हज़ार से ऊपर आपको वाईफाई printer मिल जाएंगे। hp ने अब smarttank भी लॉन्च कर दी है, five eighty, five eighty five ये काफ़ी पॉपुलर inktank printer है मार्केट में आज की डेट में। अगर आप फैक्स के साथ जाते हैं, ए डी एफ के साथ जाते हैं, मैं आपको एक फीचर और बता देता हूं ए डी एफ का, हालांकि वो होम सेगमेंट में यूज नहीं होता है। नॉर्मली जितने भी मल्टी फंक्शन printer आते हैं, जिसको जो सबसे ज्यादा आज की डेट में मार्केट में सेल होते हैं, वो printer होता है, स्कैनर होता है और कॉपियर होता है। इसमें एक फीचर और होता है ए डी एफ का, जो नॉर्मली घरों में यूज नहीं होता है, जो पंद्रह सोलह हजार तक के प्रिंटर्स के अंदर ए डी एफ नहीं मिलेगा आपको। ए डी एफ होता है जिसकी फुल फॉर्म होती है automatic document feeder. Automatic document feeder होता है, वो स्कैनर के ऊपर लगा होता है, उसमें आपको one by one paper scan करने की जरूरत नहीं होती। सपोज करो आपको बीस से तीस पेपर स्कैन करने हैं, तो आपने वो एक साथ लगा दिए, वो ऑटोमेटिकली एक के बाद एक स्कैन करता रहेगा। ये फीचर्स नॉर्मली हमारे घरों में यूज नहीं होता है, इसीलिए ये printer वहां यूज होता है जहां पे स्कैनिंग ज्यादा करनी पड़ती है। ऑफिस के अंदर ये printer की printer मोस्टली ए डी एफ use होता है। हम घरों के अंदर हम बात करेंगे मल्टी फंक्शन printer के अंदर, अगर मैं hp के अंदर बात करूं तो चार सौ उन्नीस, चार सौ उन्नीस, चार सौ पंद्रह, पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ पचासी काफी सारे printer हैं। अगर आप हाई एंड पे जाना चाहते हैं तो सेवन नाइंटी, सेवन फिफ्टी बहुत smart ink tank printer H P आज की डेट पे लॉन्च कर चुका है। कई काफी ऑफर्स इसके साथ hp आपको देता रहता है। जब भी आप मार्केट में जाएं तो एक बार इस वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर आप printer ले रहे हैं तो मेरी जो प्रेफरेंस रहेगी वो inktank printer की रहेगी। आप इंक inkjet printer की तरफ बिल्कुल मत जाइएगा और कंपनी भी सोच समझ के सिलेक्ट करिएगा जिसके आपको हेड भी मिल जाए। मोस्टली inktank printer में हेड ही खराब होते हैं, आपको इजीली हेड भी मिल जाए और सस्ता हेड भी मिले, और प्रॉब्लम अगर printer में आती है तो उसकी रिपेयरिंग भी इजीली हो जाए। देखिए, आप जब भी मार्केट में printer लेने जाएं, एक बात हमेशा याद रखिएगा, laserjetprinter घर के लिए नहीं है। हाँ, laserjetprinter बहुत अच्छा होता है, हम अगली वीडियो में laserjetprinter की बात करेंगे, लेकिन वो सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट मिलेगा और कलर तो बहुत ही महंगा पड़ेगा आपको, वो लेना बेकार होगा। और inkjetprinter लेते हुए आप सिर्फ दो बातों का ध्यान रखिएगा, इंकटेक, inktank और inkjet, और दोनों ही printer को अगर आप रेगुलर यूज नहीं करेंगे तो उसकी कार्ट्रिज, inkjet की कार्ट्रिज और inktank के हेड खराब हो जाएंगे। और हाँ, मैं एक बात और थोड़ा सा आपको क्लियर कर देता हूं। देखिए, आप ये कहेंगे जब दोनों ही सूख जाते हैं तो हम सस्ता printer ही क्यों ना ले लें। देखिए क्या होता है कि उस इंक टैंक inkjet printer के अंदर जो पर पेज कॉस्ट आती है वो पांच से दस रुपए आती है, तो आप उसको बिना किसी यूज के प्रिंट आउट निकालने से पहले सोचेंगे कि यार दस रुपए का एक पेज पड़ेगा, नहीं निकालूं। यही सोचने में उसकी जो कार्ट्रिज है वो ड्राई हो जाती है और हमें कार्ट्रिज फिर रिप्लेस करनी पड़ती है। अच्छा, inktank में हमारी कॉस्टिंग दस पैसे बीस पैसे, तो आप बच्चों को एक फ्री हैंड दे देते हो कि बच्चों जितना मर्जी निकालो, आप बच्चों से डांटोगे नहीं, बच्चों से लड़ोगे नहीं। इसीलिए मैं हमेशा यही कहता हूं, आप आज printer नहीं ले रहे, आप फाइनेंस कराइए, लेकिन जब भी printer ले तो inktank printer ही ले।
मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो देखने के बाद आपके मन में कोई कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा। laserjet के लिए हम एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जो आपके लिए लेके आएंगे। इसके बाद ही हम नेक्स्ट वीडियो laserjet की अपलोड जरूर करेंगे। एक इस वीडियो में आप उसे ऐड करते तो ये वीडियो बहुत ही लंबी हो जाती। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। और हाँ, अगर अभी आपने हम, हमारा चैनल अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ये वीडियो हमारी printer की है, लेकिन हम laptops की unboxing करते रहते हैं और उसका बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाते रहते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में laserjet printer के साथ। जय हिंद।